तो आज हमारे पास है Micropower दे सकते हैं यह Micropower Technology है इसका फ्रंट वीव है तो यह इसका इंवर्टर सक्षन दो कपैस्टर शंट लगा हुआ है शंट कि बैक वीव फ्लसीड पैनल तो शॉन्टिम में देख सकते हैं वो एक आपकी अनफिग्रेशन है ब्रिज है तो यह हाई डिसी बनती है इस पे उपर इंजी बीज को कंट्रोल नहीं किया हुगा तो इस ब्रिज से बने ही आटपूर्स को आजी बीटी पर डाला हुआ है और अजी बीटी को कंट्रोल्ड चार्जिंग को चार्जिंग इसकी कंट्रोल्ड है बहुत सिंपल टैन केवी का यूपरस है इसमें जो आजी बीटी लगे हुई है वो देख पाएंगे आप यह माइक्रोपीचा सा डिस्प्ले के लिए यह इंपुट और पूट सेंस के लिए यह दूनों ट्रांस्वर में लगे हुए यह एक कंट्रोल कार्ड है कि निकालने के लिए यह आपके चार्जिंग है पिरमिड की कॉपी है डिट्टो पिरमिड यूट्यल और ड्राइवर लगे हुए हैं इस यह द्राइवर्स एंड कनेक्शन्स लंबरिंग की होई इस फिर वाइजी बीटिक उपर आ जाते हैं किनक्शन इनके सिंपल यूपियस की चोक लगागी है फिल्ट्रेशन के लिए और यह क्या करते हैं अपकर आउट्पूर्ट आउट्पूर्ट ट्रांस्वर्मर है वो एक सेटी लगी हुई है यह वो एमसी भी है चेंज़बर स्विच डीसी एमसी भी कपाइश्टर कि बहुत सेंपल यूपियस और टकनोलोगी तो थोड़ा से मोडिफाई किया गया और कुछ नहीं किया गया बस यह जो है यह आपका चार्जर है चार्जर यह कार्ड इससे चार्जिंग इंट्रोल की गई है कि चार्जर है यह ड्राइवर को पावर स्प्लाई देता है और आके दुने ड्राइवर लगे हुआ है यह बैक व्यूव कि टी-एक्स बाइ माइक्रोब प्रोसेसर लड़ लें थांगर आके व्यूर को झाल है यह रवाद को भी अथरोसे